Hello friends, welcome to learning skills और आज का program है हमारा swap of two numbers की value आज हम दो numbers की value को swap कराएंगे चलिए हम अपना program स्टार्ट करते हैं आज हम दो number की value swap कराएंगे जैसे कि हम A में कोई value एंटर करेंगे और B में करेंगे तो interchange हो जाए वेली ए मेरे चले वैलू यह मैं आजाए चलिए सबसे पहले तिसके सिंपल सी पहले यहेडर फाई लगा देते हैं अब हम इसका कंसेप्ट को भी समझ देत plyसे ze該 का प्रोग्राम को कि यूसर कराएंगे जहीं की ऊपने इंटर किया एम में कि जैसे ינה से एंटर कराया चल्हीं हम साइν्ड करते हैं फिर फिर बाद में यूजर से एंटर करएंगे है टीए थिप कि और बी में हमने यह दो बनाईंगे इसमें यह ब evangelical करेंगा जेसे हमने प्रोग्राम रन होगा तो यह इंटर चेंज हो जाए एक दूसरे के साथ यह में आ जाए तैन ठीक है और बी में आ जाए हमारा फाइव ठीक है इस प्रोग्राम को बनाने के लिए आज हम थर्ड वेरियेवल का यूज करेंगे एक हम टैम पर वेरियेवल बनाएंगे ठीक है हम किचन रूल इसमें अपलाई करेंगे ठीक है जैसे किचन रूल में सब्पोज करिए हमार पास दो ग्लास है एक ग्लास में पानी है और एक ग्लास में दूद है टो इसको हमें एक ग्लास को दूदवाले ग्लास में पानी डालने पानी वाले क्या करेंगे क्या करेंगा हम एकई वेलू यानिके में वेलू को दूद मालेते हैं तो एक वेलू डाल देंगे मतलब इसमें हम दूद डाल देंगे ठीक है तो अब हमारा ए गिलास खाली हो चुका है ठीक है फिर हम ए वाले में क्या करेंगे जो ए हमारा गिलास खाली हो था दूद वाला उसमें हम बी वाले मतलब बी वाले पानी वाले गिलास को डाल देंगे पानी वाले गि ख़ल हो चुका है तो जो हमारा एक का खी फिक जोर》 हमारे टैम्प में था तो हम क्या करेंगे जूंए एक हम बी में असायन कर देंगे टेंप वाली चीज को मैं यहां फेट गैट इस प्रकार हमारा किए ओप्रोग्राम बने कर दियार हो जाएंगा इस स DAN मेरे वाली जामारे यहां पर मिल्क եा इसमें वेसमें में आ गया टैंप गिलास में खाली वाली गिलास में एए चघिया। ही कि तो मैंने ऑंपे दो ने एंड़ी वनाया है है में एक टैंप दूध्य नहीं समें की हなた अधिक है हमें आफे डारेक्ट पहले नमबर असाइनी कर देते हैं एक्स में मैंने रख लिया फाइफ ठीक है और वाइं में मैंने रख लिया तो वह मारा वह टिचन रूल अप्लाइब करते हैं जो वहारी टैंप वरियेबल है उसके अंदर हम असायन करेंगे इक्स की वैल्यू, ठीक है, फिर जो हम हमारा एक्स डिलीज हो चुका है और वो टेंप में आ चुका है, फिर हम, एक्स के अंदर य की वैल्यू रखेंगे, ठीक है, अब हमारा वाइ रिलीज होके, तके एक्स में Go चुका है अब हम वाइक की वैल्यू जो हमारा ध्यारवाइकन कानी काऄ है अबस चिया के अन्दर प्रोग्राम वैक्स युजा के लाइए कि मैं इसके अंदर लिधे ता हम वैल्यू था अङ शोड़े ex X is equal to %d, sorry %d, ठीक है, फिर मैं लाइन चेंज करा देता हूं, फिर हम लिखेंगे, Y is equal to %d, ठीक है, और फिर हम X और Y की वेल्यू करते हैं, प्रिंट X and Y, रिटन 0, लेट सेट हमारे प्रोग्राम बनके रेडी हो चुका है, अब हम इसको रन करके देखते हैं, देखिए हमारी X में 10 आ चुका है, जो हमारा Y में था और Y में 5 आ चुका है, जो हमारा X में था, अब अगर हम user से input value कराना चाहेंगे तो वह भी करा सकते हैं, बस हमें इसके जड़ा हम, पहले मैं assign value अटा देता हूं, sorry, ठीक है, फिर मैं user के लिए message प्रिंट करा देता हूं, enter, a number, ठीक है, यह फर्स नमबर, मैं डारेक्ट दोनों नमबर कर देता हम, एंटर, टू नमबर, टू नमबर्स, ठीक है, पर्सेंट दी, पर्सेंट दी, हम यहां दो नमबर वैल्यू उन्पुट कराने इसले, हम दो बार पर्सेंट दी लगाएंगे, एक्सेंट, ठीक है, sorry, address operator नहीं लगा है, address operator लगा है, अब हम इसको run करते हैं, यह देखिए, enter two numbers आ रहा है, हमने 10 and 20 टाला, ठीक है, तो देखिए, आपर value interchange हो गई, जो हमारी x में value थी, y में आ गई 10, और जो हमारी y की value 10, अगर आपको हमारी वीडियो के संद रहा है तो प्लीज इसे like करें, अपने दोस्तों के साथ share करें, और हमारे चैनल को subscribe करने मत बूलिए, subscribe करने से आपको यह फायदा होगा कि हम, मैं जब भी आपके लिए कोई नई प्रोग्राम की वीडियो अपलोड करूंगा, उसकी notification आपको तुरहनत मिल जाएगे और आप उसे देख पाएंगे, THANK YOU